नमस्कार, आज हम पढ़ रहे हैं डायरेक्ट डाई। डायरेक्ट डाई का नाम है डायरेक्ट डाई। डायरेक्ट डाई हमारी सिंथेटिक डाई है। मेनली डाई जो हमारी होती है तीन प्रकार की होती है, तीन प्रकार की कैटेगरी में उनको डिवाइड किया गया है। एक होती है नेचुरल डाई, एक होती है रीजनरेटेड डाई, एक होती है हमारी सिंथेटिक डाई। नेचुरल में वो डाइज आती है जो कि हमें नेचर से मिलती होती है, और रीजनरेटेड में वो डाई होती है कि कुछ परसेंट हमारा नेचर से मिलता होता है, कुछ परसेंट केमिकल ऐड करके हम उसको मॉडिफाई करके डाई बनाते हैं। तो ऐसी डाई ना तो नेचुरल है ना वो सिंथेटिक है, ऐसी डाई हमारी आती है रीजनरेटेड कैटेगरी में। सिंथेटिक डाई जो कि हमारा पूरी तरह से केमिकल से बनी होती है, ठीक है। सो जो डायरेक्ट डाई है हमारी, वो हमारी सिंथेटिक डाई है। तो डायरेक्ट डाई पे जो आपका क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आप डाई का इंट्रोडक्शन लिखोगे। तो डाई क्या है हमारा? Dye is a coloring compounds. It containing chromophore and auxochrome group. Chromophore group are responsible for providing color to the textile substrate. Auxochrome group are responsible for providing solubility, intensity, fixing capacity, ठीक है, फिक्स करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। और इनका नेचर सब्सटेंटिव और नॉन सब्सटेंटिव होता है। सब्सटेंटिव यानी कि स्थायी और अस्थायी, ठीक है। वाटर सोल्यूबल, वाटर इनसोल्यूबल होती है। ये हमारे पाउडर की फॉर्म में भी आती है और लिक्विड की फॉर्म में भी आती है, पेस्ट की फॉर्म में भी आती है, ठीक है। डाई का इंट्रोडक्शन लिखा होगा। डाई का इंट्रोडक्शन के बाद सेकंड इंट्रोडक्शन बनता है आपका डायरेक्ट डाई का। सो डायरेक्ट डाई की हमारी डायरेक्ट डाई हमारी सिंथेटिक डाई है, सिंथेटिक डाई है जो यानी कि जो कि केमिकल से बनी हुई है। सिंथेटिक डाई है, एनायनिक डाई है। एनायनिक डाई यानी कि इस पर नेगेटिव चार्ज डाई है, इस डाई पे नेगेटिव चार्ज होता है। दूसरा ये हमारा वाटर सोल्यूबल डाई है, ठीक है। सिंथेटिक डाई हमारी वाटर सोल्यूबल होती है और वाटर इनसोल्यूबल होती है। तो जो डायरेक्ट डाई है वो वाटर इनसोल्यूबल डाई, यानी कि हम पानी में उसका सोल्यूशन बनाएंगे, घोलेंगे तो अच्छे से घुल जाएगी। वाटर इनसोल्यूबल डाई वो होती है, उसको जो हम पानी में घोलेंगे तो वो अच्छे से नहीं घुलती। तो पानी में घोलने से पहले, पानी का सोल्यूशन, पानी में सोल्यूशन बना से, बनाने से पहले उसको हम सोल्यूबल फॉर्म में कन्वर्ट करते होते हैं, उसके बाद उसको घोलते होते हैं। सो डायरेक्ट डाई क्या है हमारी वाटर सोल्यूबल डाई है, इनसोल्यूबल नहीं है, ठीक है। और जो हमारे डायरेक्ट डाई होती है, इनकी जो हमारे सेलुलोजिक फैब्रिक होते हैं उनके साथ एफिनिटी अच्छी होती है, ठीक है। एफिनिटी अच्छी होने का मतलब ये है कि जो डायरेक्ट डाई होती है हमारे सेलुलोजिक फैब्रिक पे अच्छे से मिग्रेट हो जाती है, इवनली अच्छे से फिक्स हो जाती है, ठीक है। तो यानी कि डायरेक्ट डाई को हम मान लो पॉलिस्टर फैब्रिक पे करें या फिर नायलॉन फैब्रिक पे करें तो डायरेक्ट डाई हमारे कपड़े पे अच्छे से नहीं होगी, ठीक है। डाई ख़राब हो जाएगी और कपड़ा ख़राब हो जाएगा, पैचेस पैचेस के फॉर्म आ जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि डायरेक्ट डाई की पॉलिस्टर, नायलॉन, सिंथेटिक फैब्रिक जो होते हैं उनके साथ एफिनिटी अच्छी नहीं है। सो मैं ये लाइन बोल रही हूँ कि डायरेक्ट डाई की एफिनिटी सेलुलोज फैब्रिक के साथ अच्छी है। इसका मतलब ये है कि डायरेक्ट डाई सेलुलोज फैब्रिक पे हमारी अच्छे से फिक्स हो जाएगी, अच्छे से पेनिट्रेट हो जाएगी, ठीक है। तो डायरेक्ट डाई की एफिनिटी हमने सेलुलोजिक फैब्रिक के साथ में है। सेलुलोजिक फैब्रिक हमारे नेचर से मिलते होते हैं, जैसे कॉटन हो गया, विस्कोस रेयन हो गया। विस्कोस रेयन और कॉटन पे हम डायरेक्ट डाई करते होते हैं, ठीक है। और डायरेक्ट डाई हमारी, डायरेक्ट डाई का हमारा केमिकल नाम होता है Sodium salt aromatic sulphonic acid. और क्या होता है डायरेक्ट डाई के बारे में? डायरेक्ट डाई हमारी तीन प्रकार की होती है। एक होती है हमारी साल्ट कंट्रोलेबल, एक होती है हमारी सेल्फ लेवलिंग, एक होती है हमारी टेम्परेचर कंट्रोलेबल। ये मैं नोट्स में देख के बताती हूँ, ठीक है? नोट्स में कोई पॉइंट रह जाएगा, मैं नोट्स पढ़ते हुए चलती हूँ और साथ साथ समझाते हुए चलती हूँ, ठीक है? तो नोट्स में देखते हैं। Direct dye. So direct dye की हमारी सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखोगे, सिंथेटिक डाई है, एनायनिक डाई यानी कि नेगेटिव चार्ज डाई है, water soluble dye, water soluble dye जो कि पानी में घुलनशील है। It's having good affinity with cellulosic fabric like cotton and viscose rayon. Cellulosic जो फैब्रिक होते हैं हमारे कॉटन और विस्कोस रेयन के साथ एफिनिटी अच्छी होती है। Chemically direct dye sodium salt of aromatic sulphonic acid, ये केमिकल नाम है डायरेक्ट डाई का। आप डायरेक्ट डाई बोल दो या फिर sodium salt of aromatic sulphonic acid बोल दो। उसके बाद है हमारा during dye hydrogen bond formation between dye and fabric. जब हम डाई करते होते हैं सो डाई और फैब्रिक के बीच में इंटरेक्शन होती है तो हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म फॉर्मड होता है, तो हाइड्रोजन बॉन्ड बनता होता है इनके बीच में। चार प्रकार के मेन हमारे बॉन्ड होते हैं, एक होता है हमारा कोवालेंट बॉन्ड, एक होता है हाइड्रोजन बॉन्ड, एक होता है हमारा आयोनिक बॉन्ड, एक होता है हमारा van der Waals force bond. जो कोवालेंट बॉन्ड होता है वो सबसे स्ट्रॉन्ग होता है, हाइड्रोजन उसके बाद फिर आयोनिक, और फिर हमारा सबसे जो वीक बॉन्ड होता है वो होता है हमारा वेंडरवाल फोर्स बॉन्ड, ठीक है। सबसे स्ट्रॉन्ग होता है हमारा कोवालेंट, फिर आयोनिक बॉन्ड होता है, उसके बाद हाइड्रोजन होता है, उसके बाद वेंडरवाल फोर्स होता है, ठीक है। तो इस डायरेक्ट डाई का साथ में सेलुलोजिक फैब्रिक के साथ में हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्मेड होता है, हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड बनता होता है। Azo is the main chromophore group which is responsible for providing colour to the cellulosic textile substrate. जो एजो ग्रुप होता है मेन क्रोमोफोर ग्रुप होता है डायरेक्ट डाई के अंदर। मैंने बताया ना क्रोमो दो ग्रुप होते हैं मतलब डाइज के अंदर, chromophore auxochrome group. Chromophore group होता है वो डाई कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ऑक्सोक्रोम होता है वो फिक्स करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सो इस डायरेक्ट डाई में जो ग्रुप होता है क्रोमोफोर ग्रुप होता है जिससे कलर आता है वो होता है एजो ग्रुप, एजो ग्रुप जिससे कि टेक्सटाइल सबस्ट्रेट पे हमारा कलर आता है, ठीक है। Various manufacturers market direct dye under different trade name, some example are given below. बहुत से मैन्युफैक्चरर हमारे डायरेक्ट डाई बनाते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड नेम के के नाम से फेमस हैं। सो मैन्युफैक्चरर कौन कौन से हैं? Indoken, Hindustan Ciba, Clariant, Atul products, ICI। ये हमारे मैन्युफैक्चरर है डायरेक्ट डाई के। जो इंडोकेन हमारे बनाती है उसका उस ट्रेड किस ट्रेड नेम से बनाती है? इनकोमाइन के। और हिंदुस्तान सीबा है वो सोलोफिनाइल और क्लोरेंटाइन के नाम से। और जो क्लेरियंट मैन्युफैक्चरर है वो सोलर के नाम से बनाता है डायरेक्ट डाई। और अतुल प्रोडक्ट है वो अतुल डायरेक्ट डाई के नाम से बनाता है। और आईसीआई जो है वो क्लोरोजोल के नाम से बनाता होता है, ठीक है। सो ये आप इंट्रोडक्शन के इंट्रोडक्शन पार्ट में लिखोगे सिंथेटिक डाई के बारे में। उसके बाद इसका आप ऑब्जेक्टिव लिखोगे to know about direct dye, आप डायरेक्ट डाई के बारे में जानोगे। दूसरा ऑब्जेक्टिव आपका to the to dye the textile substrate with direct dye, textile substrate को डाई करना डायरेक्ट डाई के साथ में। जब आप प्रैक्टिकल करोगे, प्रैक्टिकल करते हो तो, तो प्रैक्टिकल जब कोई काम आप कर रहे हो तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि टेक्सटाइल सबस्ट्रेट को डाई करना। तो जब प्रैक्टिकल करोगे तो उसका ऑब्जेक्टिव ये होगा। फिलहाल तो आप to know about direct dye के बारे में जान रहे हो, पढ़ रहे हो, ठीक है।
उसके बाद है क्लासिफिकेशन ऑफ डाई। तीन प्रकार की हमारी क्लास डाई होती है, direct dye, class A, class B और क्लास सी। यहाँ पे आप लिखोगे क्लास सी, क्लास सी, ठीक है। तीसरी जो क्लास सी है, क्लास ए जो है वो सेल्फ लेवलिंग डायरेक्ट डाई है और क्लास बी है वो साल्ट कंट्रोलेबल डायरेक्ट डाई है और जो क्लास सी है वो टेम्परेचर कंट्रोलेबल डाई है, ठीक है। सो इसमें क्या होता है कि ये अलग अलग नाम से क्यों है इन, और ये तीनों क्लासिफिकेशन डायरेक्ट डाई के इनके नाम से ही पता चल रहा है कि इस पर्टिकुलर डाई में क्या होगा, ठीक है। सो क्लास ए की जो सेल्फ लेवलिंग डायरेक्ट डाई है, सेल्फ लेवलिंग यानी कि खुद से ही लेवल में आ जाना, तो ये डाई क्या होते हैं हमारी, the dyeing may be uneven in the initial stage but they get level on the prolong dyeing. इसमें क्या कह रहा है कि जो डाई है, जब हम डाई करते होते हैं सेल्फ लेवलिंग डायरेक्ट डाई से जब हम डाई करते होते हैं तो स्टार्टिंग में तो अनइवन से इफेक्ट आएगा। हमने डायरेक्ट डाई के साथ में सॉल्यूशन बनाया तो उसमें अनइवन से इफेक्ट आएगा, मतलब पैचेस पैचेस की फॉर्म सी आ जाएगी फैब्रिक के ऊपर, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम बढ़ाते जाएंगे, टाइम बढ़ाते जाएंगे तो वो इवनली मिग्रेट हो जाएगी, इवनली कपड़े पे फिक्स हो जाएगी, ठीक है। So evenly migrate on the fabric in prolong time, जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा इवनली वो फैब्रिक में हमारी मिग्रेट होती जाएगी। This dye do not require salt, ये इस डाई के साथ में हमें साल्ट ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती। Salt as a mordant work करता होता है हमारा, डायरेक्ट डाई के साथ में हम साल्ट ऐड करते होते हैं, लेकिन सेल्फ लेवलिंग जो डायरेक्ट डाई होती है, एक मिनट में दरवाज़ा बंद करके आती हूँ, आवाज़ आ रही है बहुत बाहर से। सो, जो हमारे सेल्फ लेवलिंग डायरेक्ट डाई है वो उसमें हमें साल्ट ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो self class A self levelling direct dye जो है वो क्या है, उसको जब हम करते होते हैं कपड़े पे सोल्यूशन जब उसका हम बनाते होते हैं तो कपड़े पे स्टार्टिंग में अनइवन सा पैचेस का सा इफेक्ट आ जाता है, लेकिन धीरे धीरे उसका समय बढ़ता जाता है तो धीरे धीरे अपने आप ही खुद ही सेल्फ खुद ही लेवल में आ जाती है, खुद ही अच्छे से कपड़े पे इवनली मिग्रेट हो जाती है। तो इसको टाइम कंट्रोलेबल डाई भी हम डायरेक्ट डाई भी बोल सकते होते हैं, ठीक है। सो इस डाई में हमें साल्ट ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। उसके बाद है हमारा class B salt controllable dye. ये डाई हमारी डायरेक्ट डाई हमारी इस प्रकार की होती है, इसमें हमें अगर हम इसमें साल्ट ऐड ना करें तो ये अच्छे से मिग्रेट नहीं होगी, ठीक है। इस वाली में हमें साल्ट ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। हम डायरेक्ट डाई की क्लासिफिकेशन पढ़ रहे हैं। जो पहली वाली थी उसमें हमें वो टाइम के साथ साथ कपड़े पर अच्छे से मिग्रेट हो रही थी, और जो साल्ट कंट्रोलेबल है इसमें अगर हम साल्ट ऐड ना करें तो अच्छे से मिग्रेट नहीं होगी, कपड़े पर अच्छे से फिक्स नहीं होगी। तो साल्ट कंट्रोलेबल डाई के नाम से पता चलेगा कि इसमें जब हम साल्ट ऐड करेंगे तो ही कपड़े पर अच्छे से हमारी डाई होगी, ठीक है। This dye do not migrate well and require salt addition for better migration. तो ये वाली जो डाई होती है अगर हम इसको बिना साल्ट के करें तो अच्छे से मिग्रेट नहीं होगी, और बेटर मिग्रेशन के लिए हम इसमें साल्ट ऐड करते होते हैं, ठीक है। If uneven dyeing take place initially it is very difficult to create to correct the dye. इसमें क्या बोल रहे हैं, अगर स्टार्टिंग में हमारी अगर मान लो हमने साल्ट ऐड नहीं किया, ठीक है, बहुत समय निकल गया और जो जब हमें साल्ट ऐड करना था तो पहले ही स्टार्टिंग में वो ऐड नहीं किया और हमें बाद में याद आ रहा है कि हमें साल्ट ऐड करना था, तो इसमें क्या होता है कि कपड़े पे अनइवन डाइंग इफेक्ट आ जाते हैं, पैचेज से आ जाते हैं जो कि फिर ठीक नहीं होते, ठीक है, जल्दी से ठीक नहीं होते। ज़्यादा अगर पैचेज आके तो ठीक नहीं होते, और एक दो पैचेज हैं तो वो ठीक हम कर सकते होते हैं। तो इसमें क्या होता है कि अगर हम साल्ट ऐड ना करें तो डाई हमारी अच्छे से, डायरेक्ट डाई हमारी अच्छे से कपड़े पे नहीं होगी। उसके बाद है हमारा class C, temperature controllable dye. Temperature controllable direct dye, इसमें भी जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि टेम्परेचर के कंट्रोल करने से, टेम्परेचर की वजह से डाई हमारी अच्छे से कपड़े पे मिग्रेट होगी, ठीक है। सो इसमें वाली क्लास सी में क्या है कि मेन तो हमारा टेम्परेचर है, लेकिन इस वाली में हम साल्ट भी ऐड करेंगे और टेम्परेचर भी ऐड करेंगे, ठीक है। दोनों ही ज़रूरी है कपड़े पे अच्छे से फिक्स करने के लिए। This dye of this types of dyes very sensitive with salt. ये वाली डाई हमारी जो होती है डायरेक्ट डाई साल्ट के साथ सेंसिटिव होती है, तो इस वाली डाई के साथ हम साल्ट भी ऐड कर सकते हैं और टेम्परेचर को बढ़ा के इस डाई को कपड़े पर हम अच्छे से कर सकते होते हैं। Salt and controlled rise dye by temperature are require for better migration. इसमें साल्ट और कंट्रोल्ड टेम्परेचर आवश्यक है डाई को कपड़े पर अच्छे से फिक्स करने के लिए। तो ये तीन प्रकार की हमारी डायरेक्ट डाई होती है, ठीक है। इसको हम सेल्फ लेवलिंग टाइम कंट्रोलेबल भी बोल सकते होते हैं। इसको ये टाइम के साथ साथ हमारे कपड़े पर अच्छे से मिग्रेट होती है। साल्ट कंट्रोलेबल हमारी साल्ट ऐड करने के बाद अच्छे से मिग्रेट होती है। टेम्परेचर कंट्रोल हमारी टेम्परेचर जैसे जैसे राइज होगा कप डाई हमारी अच्छे से और मिग्रेट होती जाएगी। और इस वाली में हम साल्ट भी ऐड कर सकते होते हैं टेम्परेचर वाली में, ठीक है। साल्ट ऐड कर सकते हैं और अच्छे से होगी क्योंकि टेम्परेचर कंट्रोलेबल डाई होती है उसकी सेंसिटिविटी साल्ट के साथ अच्छी होती है। और जो पहले वाली है लेवलिंग डायरेक्ट डाई, इसमें हम साल्ट ऐड नहीं करते होते पहले वाले में, ठीक है। उसके बाद आप लिखोगे डाई मैकेनिज्म। डाई मैकेनिज्म की तीन मेन स्टेज होती है, एडजॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन, फिक्सेशन। एडजॉर्प्शन में क्या होता है कि हमारा डाई के मॉलिक्यूल्स फैब्रिक की सरफेस पे ट्रांसफर हो जाते हैं, फैब्रिक सरफेस पे पास आ जाते हैं। जैसे कि ये हमारा डाई बाथ है, इसमें ये हमारा फैब्रिक है और ये डाई पार्टिकल्स है, डाई का सोल्यूशन है और ये डाई के पार्टिकल्स फैब्रिक के सरफेस पे हमारे आ गए हैं, ठीक है। फैब्रिक, डाई पार्टिकल्स और ये डाई सोल्यूशन। उसके बाद ये एडजॉर्प्शन स्टेज थी A D S O R P T I N. दूसरी है absorption A B S O R P T I N. दूसरी स्टेज में क्या होता है कि जो डाई के पार्टिकल्स हैं वो हमारे फैब्रिक के अंदर एंटर कर जाते हैं, ठीक है। डाई सोल्यूशन, ये फैब्रिक और ये dye particle enter in the fabric surface. उसके बाद है फिक्सेशन। फिक्सेशन में क्या होता है कि हमारा ये डाई सोल्यूशन है और ये फैब्रिक है। इवनली क्या होता है फिक्सेशन में, जो डाई के पार्टिकल्स है वो हमारे फैब्रिक के अंदर इवनली मिग्रेट हो जाते हैं, इवनली फैब्रिक के अंदर फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। Dye solution, fabric, dye evenly migrate, fix on the fabric surface, ठीक है। उसके बाद डाई रेसिपी लिखोगे आप, direct dye stuff X percent, ये ऐसे कोई कोई डिजिट में इसकी रेसिपी दी नहीं हुई है, इंटरनेट पे भी मैंने देख लिया, नहीं दी हुई। तो डायरेक्ट डाई का डाई स्टफ दिया हुआ है कंसंट्रेशन है X percent. X percent it means कि one percent set for hundred gram fabric, ठीक है। सो इसको हम वन ग्राम कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। Direct dye stuff X percent, soda ash zero point five to one percent own weight of fabric. O W F का मतलब होता है own weight of fabric, own weight of fabric, ठीक है। ये डब्ल्यू ओ एम भी लिखा होता है और डब्ल्यू ओ एम का मतलब है own weight of material, own weight of material, ठीक है। उसके बाद common salt five percent, full light shade हमें चाहिए होती है तो फाइव परसेंट ऐड करते होते हैं, थोड़ा मीडियम शेड चाहिए होती है तो टेन परसेंट ऐड करते होते हैं ओन वेट ऑफ फैब्रिक का, फैब्रिक के वेट का, ठीक है। उसके बाद अगर हमें डार्क शेड चाहिए होती है <clears throat> तो साल्ट उसमें हम डालते हैं ट्वेंटी परसेंट, जिससे कि हमारी डायरेक्ट डाई की डार्क शेड हमें मिलेगी। टेम्परेचर कितना लेंगे, बॉयल टेम्परेचर, बॉयल टेम्परेचर यानी कि hundred degree Celsius temperature. Time कितना लेंगे, forty five minute to sixty minute, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन प्रोसीजर, एप्लीकेशन प्रोसीजर में दो मेन स्टेज होती है, एक होती है प्रिपरेशन ऑफ डाई बाथ, दूसरी होती है डाइंग। प्रिपरेशन डाई बाथ में एज पर रेसिपी हम सॉल्यूशन प्रिपेयर करेंगे। Solution prepare, solution prepare as per given recipe, recipe और फिर या फिर स्टैंडर्ड रेसिपी आप लिख सकते हो, ठीक है। सॉल्यूशन प्रिपेयर कर लेंगे, उसके बाद हम डाई कर लेंगे। डाई करने के लिए हमारी जो मेन मशीन होती है विंच डाइंग मशीन होती है, जिगर डाइंग मशीन होती है, जो कि जनरली यूज़ करते होते हैं। विंच और जिगर डाइंग मशीन हम जनरली यूज़ करते होते हैं फैब्रिक डाइंग के लिए, और हैंक डाइंग मशीन यूज़ करते होते हैं यार्न डाइंग के लिए। जब यार्न कपड़े धागे पे हमें जब डाई करनी है तो हैंक डाइंग मशीन होती है, ठीक है। और जब हम कपड़े पे करनी है तो विंच और जिगर डाइंग मशीन वो हम मोस्टली फॉलो कर, मोस्टली यूज़ करते होते हैं डाई करने के लिए। उसके बाद है after treatment of direct dye, some after treatments that have been in use are summarised below. After treatment यानी कि हमारा डाई करने के बाद हम जो प्रोसेस करते होते हैं उनको आफ्टर ट्रीटमेंट बोलते होते हैं, ठीक है। डाई करने से पहले हमने कपड़े पे क्या किया था, प्री ट्रीटमेंट प्रोसेस किया था। तो सिंजिंग क्या था हमारा, सिंजिंग, सिंजिंग हमारा प्री ट्रीटमेंट प्रोसेस है, जिसमें क्या कर रहे थे, कपड़े पे हम हेरी फाइबर्स को, प्रोट्रूडिंग फाइबर्स को रिमूव कर रहे थे। उसके बाद हमने डिसाइजिंग किया था, डिसाइजिंग में हम साइज मटेरियल को रिमूव कर रहे थे। साइज मटेरियल जो कि हाइड्रोफोबिक सब्सटेंस होता है, जो कि डाई करने में हमारा बाधा उत्पन्न करता है, मतलब बैरियर होता है डाई के लिए, तो उसको हम रिमूव करते होते हैं कपड़े पर अच्छे से डाई करने के लिए। डिसाइजिंग में हम साइज मटेरियल को रिमूव कर रहे थे। उसके बाद हमारा स्क्योरिंग, स्क्योरिंग में हमें डर्ट, डस्ट और जो लूम पे जो कपड़ा बनाते वक्त कोई, आ, वो लग गया था, ग्रीस का मार्क लग गया था, ऑयल का मार्क लग गया था, वो सब हमारे स्क्योरिंग में रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। ये तीन मेन स्टेज होती हैं हमारे प्री ट्रीटमेंट की। ये तीन जब हम कपड़े पे डाई करते होते हैं तब करते होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा ब्लीचिंग भी होता है, जब कपड़े पर अगर हमारे पेचेज आ गए हैं, ठीक है, डिटर स्क्योरिंग के दौरान डिटर्जेंट ज़्यादा गिर गया या डिसाइजिंग के दौरान डिसाइजिंग एजेंट ज़्यादा ज़्यादा हमने डाल दिया तो पैचेस के फॉर्म हो जाती है, तो उसके ऊपर हम पहले ब्लीच करते होते हैं, फिर हम डाई करते होते हैं, ब्लीच करेंगे, ठीक है। अगर कपड़े में हमें चमक चाहिए तो उसके बाद हम मर्सराइजेशन करते होते हैं। मर्सराइजेशन करने के बाद क्या होता है कि कपड़े की एब्जॉर्बेंसी पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मर्सराइजेशन के बाद और ब्लीचिंग के बाद जब हम कपड़े पर डाई करते होते हैं तो डाई बहुत अच्छे से होती है कपड़े के ऊपर, ठीक है। तो ये प्रोसेस क्या थे हमारे प्री ट्रीटमेंट प्रोसेस थे प्री ट्रीटमेंट और जो मेन ऑपरेशन होता है डाई वो हमारा मिड ऑपरेशन हो गया, ठीक है? डाई मेन ऑपरेशन को हम मिड ऑपरेशन भी बोल देते हो तो मिड ऑपरेशन ठीक है? ये मेन ऑपरेशन हमारा डाई डाई करने के बाद आफ्टर ट्रीटमेंट आफ्टर ट्रीटमेंट के जब हम उसको क्योरिंग करते होते हैं स्टीमिंग करते होते हैं ड्राइंग करते होते हैं, ये हमारे आफ्टर ट्रीटमेंट में आते हैं। सो आफ्टर ट्रीटमेंट हम क्यों करते होते हैं? ताकि जो मेन ऑपरेशन पर्टिकुलर ऑपरेशन हमने किया है, वो और अच्छे से उसका बेटर रिजल्ट हमें मिल सके, ठीक है? सो डायरेक्ट डाई पे जो डायरेक्ट जो डाई होती है, उसकी जो प्रॉपर्टी होती है इतनी अच्छी नहीं होती, पुअर फास्ट लाइट और वाश फास्टनेस होती है, पुअर होती है लाइट फास्टनेस और वाश फास्टनेस। सो जो पुअर होती है तो उसको अच्छा करने के लिए हम आफ्टर ट्रीटमेंट करते होते हैं, रबिंग फास्टनेस को इम्प्रूव करने के लिए, लाइट फास्टनेस को इम्प्रूव करने के लिए और वाश फास्टनेस को इम्प्रूव करने के लिए हम आफ्टर ट्रीटमेंट कर रहे हैं, ठीक है, डायरेक्ट डाई में। सो डायरेक्ट डाई में हमारे स्पेशल आफ्टर ट्रीटमेंट्स हैं, लगभग सभी डाई में ये ट्रीटमेंट्स नहीं होते, लेकिन डायरेक्ट डाई की हमारी ट्रीटमेंट ये फास्टनेस प्रॉपर्टी पुअर होती है, तो इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट केमिकल एजेंट्स का ट्रीट से ट्रीट करके इसकी जो फास्टनेस प्रॉपर्टीज होती है रबिंग, वॉश और लाइट, उसको इम्प्रूव करेंगे, ठीक है। सो कौन कौन से हमारे आफ्टर ट्रीटमेंट्स हैं? ट्रीटमेंट विद मेटेलिक साल्ट, ये मेटेलिक साल्ट से जब हम ट्रीट करेंगे डायरेक्ट डाई किए हुए कपड़े को, सो हमारा क्या होगा, हमारी लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है। लाइट फास्टनेस जैसे कि मैंने पीछे बताया था, लाइट फास्टनेस यानी कि लाइट के कॉन्टैक्ट पर रहने से जो कलर फेड हो जाता है, कलर निकल जाता है, वो हमारा लाइट फास्टनेस होती है, यानी कि लाइट की वजह से कलर हमारा कपड़े से निकल गया, ठीक है, फेड हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे कि कपड़े डायरेक्ट डाई किए हुए कपड़े की जो लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी होगी वो पुअर होगी, तो उसको हमें इंप्रूव करना है। तो इंप्रूव करने के लिए हम क्या करेंगे, मेटेलिक साल्ट से कपड़े को ट्रीट करेंगे। सो मेटेलिक साल्ट कौन सा लेंगे, कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट लिया हमने जीरो पॉइंट फाइव से two percent on weight of fabric, ठीक है। उसके बाद हम acetic acid zero point five percent से टू परसेंट, यानी कि दोनों की सेम कंस्ट्रक्शन लेनी है। उसके बाद टेम्परेचर लेना है एटी डिग्री सेल्सियस, टाइम लेंगे हम थर्टी से थर्टी फोर्टी फाइव मिनट, ठीक है। उसके बाद कपड़े इस इस पर्टिकुलर रेसिपी से ट्रीट करने के बाद हम कपड़े को वॉश करेंगे और फिर ड्राई कर लेंगे। जैसे कि मैंने बताया भी हुआ है, ये हमारा है copper sulphate and acetic acid का सॉल्यूशन है, copper sulphate and acetic acid plus water का सॉल्यूशन है, ठीक है। इस सॉल्यूशन में से हम डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा जो है उसको पास करेंगे, ठीक है। ये हमारा वाइंडिंग पैकेज है, वाइंडिंग वाइंडिंग पैकेज, ठीक है। इसका वाइंडिंग पैकेज है, ये हमारा डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा, जो जिस कपड़े पे हमने डायरेक्ट डाई कर ली है उसका वाइंडिंग पैकेज है ये, ठीक है। सो ये वाइंडिंग पैकेज है, गाइड रोलर गाइड रोलर में से पास होता कपड़ा हमारा फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है आगे, और ये हमारा जो सॉल्यूशन बात था उसमें कि हमारा कॉपर सल्फेट और एसिटिक Acid और वाटर का जो सॉल्यूशन इसमें से हम पास करेंगे, ठीक है। ये रोलर्स लगे होते हैं इसमें ताकि इवनली हमारा डाई इवनली हमारा जो सॉल्यूशन है वो फैब्रिक के अंदर जा सके, ठीक है, मिग्रेट हो उसके अंदर अच्छे से। उसके बाद ये जो हमारा जो मेटेलिक साल्ट का कॉपर सल्फेट का जो सॉल्यूशन था और एसिटिक Acid का जो सॉल्यूशन था, वो हमारा क्या करेगा, कपड़े की जो लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी है उसको इम्प्रूव कर देगा। मतलब जो हमारा डायरेक्ट डाई था, डाई था उसको मेटेलिक साल्ट कपड़े पे और अच्छे से फिक्स कर देगा। मेटेलिक साल्ट जो हम ट्रीट कर रहे हैं ना, वो क्या करेगा, डायरेक्ट डाई को अच्छे से फिक्स कर देगा, ठीक है। फिक्स करने से क्या होगा कि हमारा कपड़े की लाइट फास्टनेस इंप्रूव हो जाएगी। एक तो अनट्रीटेड फैब्रिक था जिस पे कि हमने डायरेक्ट डाई किया, उस कपड़े की हम लाइट फास्टनेस चेक करें और फिर एक मेटेलिक साल्ट कॉपर सल्फेट से ट्रीट करने के बाद हम उस कपड़े की लाइट फास्टनेस चेक करें तो हमारा जो अनट्रीटेड था जिस पे कि हमने लाइट फास्टनेस ये मेटेलिक साल्ट अप्लाई नहीं किया था, उस कपड़े की लाइट फास्टनेस हमारी पुअर आएगी। और ये इससे ट्रीट करने के बाद, कॉपर सल्फेट से ट्रीट करने के बाद उस सैंपल की जब हम लाइट फास्टनेस चेक करें तो वो हमारी गुड आएगी, ठीक है, एक्सीलेंट आएगी मतलब, ठीक है, एक्सीलेंट भी आ सकती है और वेरी गुड भी आ सकती है, ठीक है। उसके बाद ये हमने एक मिनट, एक मिनट छींक आ रही थी। उसके बाद ये हमने ये इस ये होते हैं हमारे squeezing roller, S Q double E squeezing roller, ठीक है, ये होते हैं हमारे गाइड रोलर, ठीक है। स्क्वीज़ कर लिया हमने, उसके बाद ये हमने वॉश कर लिया, वॉशिंग को हम रिंजिंग भी बोलते होते हैं, ठीक है, रिंस कर लिया। उसके बाद ये भी स्क्वीजिंग रोलर है। उसके बाद वॉश करने के बाद हमने इसको ड्राई कर लिया, ड्राई करने के बाद हमने इसको वाइंडिंग पैकेज पे रैप कर लिया। तो ये हमारा ट्रीटेड फैब्रिक है और इस कपड़े की हमारी लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी अच्छी है इस वाले के कंपेरिजन में, ठीक है। So after treatment with metallic salt light fastness property improved of direct dyed fabric, ठीक है। Commercial metallic salt that can be use for improve light fastness property. हमारा कॉपर सल्फेट के अलावा और भी लाइट फास्टनेस इंप्रूव करने के लिए जो हमारे केमिकल्स होते हैं, मेटेलिक साल्ट्स होते हैं, वो होता है कोपरंटाइन, कुप्रोफिक्स और कुप्रोफिनाइल। ये तीन केमिकल भी हम अगर हमारे पास कॉपर सल्फेट नहीं है तो ये तीनों केमिकल का यूज़ करके भी हम डायरेक्ट डाई कपड़े की डायरेक्ट कपड़े पर किए हुए डायरेक्ट डाई की फास्टनेस लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी को इंप्रूव कर सकते होते हैं। तो चार मेन हो गए, एक हो गया कॉपर सल्फेट, एक हो गया कुप्रोंटाइन, एक हो गया कुप्रोफिक्स, एक हो गया कुप्रोफिनाइल, लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए, ठीक है। उसके बाद होता है हमारा after treatment with chromium compound. Chromium compound होता है, क्रोमियम कंपाउंड से ट्रीट करते हुए होते हैं वाश फास्टनेस प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए, improve the washing fastness of the direct dye fabric. तीन प्रकार की मेन फास्टनेस प्रॉपर्टीज हम चेक करते होते हैं डाई करने के बाद। एक होता है wash washing fastness, light fastness, rubbing fastness. जो मैंने पहले पढ़ा अभी मेटेलिक साल्ट से ट्रीट कर रहे हैं वो लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए कर रहे हैं। जो after treatment with chromium compound, chromium compound से ट्रीट कर रहे हैं, सो इसका मतलब ये है कि वॉशिंग फास्टनेस को इंप्रूव करने के लिए कर रहे हैं। तो क्रोमियम कंपाउंड क्या करता है, कपड़े डायरेक्ट डाई किए हुए कपड़े की वॉशिंग फास्टनेस को इंप्रूव करते हैं। तो, तो जिसके लिए हम क्या लेते होते हैं, क्रोमियम कंपाउंड कौन सा लेते होते हैं, पोटेशियम डाइक्रोमेट। ये क्रोमियम कंपाउंड है, पोटेशियम डाइक्रोमेट दो से तीन परसेंट लेंगे।
एसिटिक Acid लेंगे दो से पाँच percent, temperature boil hundred degree Celsius, यानी कि उसके बाद टाइम लेंगे हम थर्टी मिनट, ठीक है। The goods are rinsed and dried. फिर हम इस पर्टिकुलर रेसिपी से ट्रीट करने के बाद उसको वॉश कर लेंगे और ड्राई कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा ड्राई किया हुआ कपड़ा है, वाइंडिंग पैकेज, यानी कि वाइंडिंग पैकेज है, और ये डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा है, डायरेक्ट डाइड फैब्रिक। और ये गाइड रोलर्स में से मूव होता फैब्रिक हमारा आगे मूव करेगा, गाइड रोलर्स, ठीक है। ये स्क्वीजिंग रोलर्स, ये भी स्क्वीजिंग रोलर्स, ठीक है। सो ये हमारा किसका सॉल्यूशन है, पोटेशियम डाइक्रोमेट इसका और एसिटिक Acid का इसका ये सॉल्यूशन है। इस सॉल्यूशन में से हम डायरेक्ट डाई के कपड़े को पास करेंगे, पास करने के बाद इसकी वॉशिंग करेंगे, वॉशिंग के बाद इसकी ड्राई कर लेंगे, ड्राई करने के बाद ये जो कपड़ा है हमारा, इस कपड़े की वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी अच्छी हो जाएगी। ये जो डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा था ये वाला, इसकी प्रॉपर्टी अगर हम वॉशिंग फास्टनेस चेक करें तो इसकी पुअर आएगी, और इसकी चेक करें यानी कि क्रोमियम कंपाउंड से ट्रीट करने के बाद इसकी चेक करें तो हमारी इसकी वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी इंप्रूव मिलेगी, इसकी हमारी एक्सीलेंट मिलेगी, ठीक है, वेरी गुड या एक्सीलेंट। और इस वाले की हमारी कितनी थी, पुअर थी, ठीक है। उसके बाद है एक combination of treatment with copper and chromium compound can be employed to get improvement in washing as well as light fastness property. The dyed goods are work in a bath containing the following. इसमें क्या कह रहा है कि जो ये हमने लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी इंप्रूव करने के लिए इसका मेटेलिक साल्ट का यूज़ किया था, मेटेलिक साल्ट का यूज़ किया था, और वॉशिंग फास्टनेस इंप्रूव करने के लिए हमें क्रोमियम कंपाउंड का यूज़ किया था, तो दोनों का एक साथ हम यूज़ कर लें, मेटेलिक साल्ट का और क्रोमियम कंपाउंड का एक ही बाथ में हम एक ही समय बचाने के लिए एक ही साथ कर लें, तो दोनों के कम्बिनेशन से मेटेलिक साल्ट का क्रोमियम कंपाउंड का दोनों का एक ही बाथ में सॉल्यूशन बना के हम लाइट फास्टनेस और वॉशिंग फास्टनेस दोनों इंप्रूव कर सकते हैं। इससे हमारा समय भी बचेगा। तो ऐसे करने के लिए कि एक ही समय में दोनों हमारे ऑपरेशन हो जाए, तो उसके लिए क्या क्या करेंगे, क्या रेसिपी लेंगे, पोटेशियम डाइक्रोमेट लेंगे जीरो पॉइंट फाइव से टू परसेंट, कॉपर सल्फेट लेंगे, इसकी बढ़ गई है ना, इसमें हम अलग से कर रहे थे दो से तीन परसेंट ले रहे थे, लेकिन जब हम कम्बिनेशन में कर रहे हैं तो पोटेशियम डाइक्रोमेट ले रहे हैं हम जीरो पॉइंट फाइव से टू परसेंट, ठीक है। इसमें दो परसेंट ले रहे थे, अकेला कर रहे थे तब वो कम्बिनेशन में कर रहे हैं तो जीरो पॉइंट फाइव से दो परसेंट ले रहे हैं। कॉपर सल्फेट ले रहे हैं हम जीरो पॉइंट फाइव से टू परसेंट, एसेटिक ले रहे हैं हम one point five percent, temperature eighty degree Celsius, ठीक है, टाइम थर्टी मिनट। तो इस पर्टिकुलर रेसिपी से क्या करेंगे हम, कपड़े को डायरेक्ट डाई हुए कपड़े को ट्रीट करेंगे तो एक ही टाइम पे हमारा लाइट फास्टनेस भी इंप्रूव हो जाएगी हमारी और वॉशिंग फास्टनेस भी इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। ये हमारे गाइड रोलर्स, गाइड रोलर्स, ये हमारा direct dyed fabric, dyed fabric, ये हमारा वाइंडिंग पैकेज, ठीक है, और ये हमारा सॉल्यूशन जो कि पोटेशियम डाइक्रोमेट का, कॉपर सल्फेट का प्लस वाटर का सॉल्यूशन है। इसमें से कपड़े को हम पास करेंगे। ये हमारे स्क्वीजिंग रोलर है, स्क्वीज कर लेंगे एक्स्ट्रा सॉल्यूशन को, उसके बाद इसकी वॉशिंग कर लेंगे, वॉशिंग के बाद इसकी ड्राइंग कर लेंगे।
ड्राई करने के बाद ये वाला जो कपड़ा होगा, इस कपड़े की हमारी लाइट फास्टनेस प्रॉपर्टी भी इंप्रूव होगी और हमारी वाश फास्टनेस प्रॉपर्टीज़ भी इंप्रूव होगी। ठीक है, सो ये वाला हम ज़्यादा अकेले अकेले करने के बजाय ये वाला कर लेते हैं, क्योंकि इस वाले में समय भी बचता है और एक ही टाइम पे लाइट फास्टनेस भी इंप्रूव हो जाती है हमारी और वॉश फास्टनेस प्रॉपर्टी भी इम्प्रूव हो जाती है। उसके बाद है ट्रीटमेंट विद फॉर्मल्डिहाइड। ये भी हमारी वॉश फास्टनेस प्रॉपर्टी को इम्प्रूव करने के लिए, वॉशिंग प्रॉपर्टी जो होती है डायरेक्ट डाई की, डायरेक्ट डाई करने के बाद कपड़े की वॉशिंग फास्टनेस जो होती है वो पुअर होती है। तो ये भी हमारा फॉर्मल्डिहाइड से जब ट्रीट करेंगे तो इससे भी क्या होगा, कपड़े की जो वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी है वो इंप्रूव हो जाएगी। तो इसके लिए फॉर्मल्डिहाइड लेंगे दो से तीन परसेंट, एसिटिक Acid लेंगे एक परसेंट, टेम्परेचर साठ से सत्तर डिग्री सेल्सियस और टाइम लेंगे थर्टी मिनट। उसके बाद इसकी वॉशिंग फिर ड्राइंग। ठीक है, ये भी हमारा क्या है, वाइंडिंग पैकेज है, winding package, direct dyed fabric, ये हमारे गाइड रोलर्स, ठीक है, और ये हमारा formaldehyde acetic acid plus water का सॉल्यूशन है ये वाला। इस सॉल्यूशन में से हम इसको पास करेंगे, डायरेक्ट डाई किए हुए कपड़े को पास करेंगे, ठीक है, पास करेंगे। सो क्या होगा, इसकी क्या फॉर्मल्डिहाइड करेगा, क्या करेगा, डाई डायरेक्ट डाई को कपड़े पे अच्छे और अच्छे से फिक्स कर देगा, जिससे क्या होगा कि कपड़े की वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी इंप्रूव हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद हम इसको वॉश कर लेंगे, वॉश वॉशिंग वॉशिंग यानी कि इसको रिंजिंग भी बोलते होते हैं, रिंजिंग स्क्वीजिंग रोलर। ठीक है, वॉशिंग कर लेंगे, वॉशिंग के बाद ड्राइंग कर लेंगे, ड्राई करने के बाद इसको वाइंडिंग पैकेज पे रैप कर लेंगे। सो ये वाला कपड़ा जो है हमारा, ये हमारा इस कपड़े की वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी इंप्रूव हो चुकी है। ठीक है, ठीक है, सो फॉर्मल्डिहाइड से जब हम जब हम डायरेक्ट डाई के कपड़े को ट्रीट करेंगे, फॉर्मल्डिहाइड और एसिटिक Acid और प्लस वाटर के सॉल्यूशन से जब हम डायरेक्ट डाई के हुए कपड़े को ट्रीट करेंगे तो क्या करेगा, फॉर्मल्डिहाइड डायरेक्ट डाई के जो पार्टिकल्स होते हैं उनको जो कि कपड़े पे मिग्रेट हो गए उसको और अच्छे से फिक्स कर देगा, जिससे क्या होगा कि कलर की जो ब्लीड होने की प्रॉपर्टी थी, जो कि हमारा बाहर ब्लीड कलर निकलने की प्रॉपर्टी थी, वॉशिंग प्रॉपर्टी, वो हमारी इंप्रूव हो जाएगी। ठीक है, कलर फिर हमारा नहीं निकलेगा। उसके बाद है हमारा treatment with cationic dye fixing agent, treatment with cationic dye fixing agent. इसमें क्या कर रहा है, ये भी हमारा ये ट्रीटमेंट भी हमारा वॉशिंग फास्टनेस को इंप्रूव करने के लिए करते होते हैं, वॉशिंग फास्टनेस को, वॉश फास्टनेस प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए करते होते हैं ये। इसमें क्या लेंगे, कैटानिक डाई फिक्सिंग एजेंट लेंगे, कैटानिक डाई फिक्सिंग एजेंट आता है अलग से, ठीक है, वो उसकी लेंगे हम, वो एक से दो परसेंट लेंगे on weight of fabric, time तीस से साठ minute, temperature eighty degree Celsius, then rinsing and then drying. इसकी भी हम कैटानिक डाई फिक्सिंग एजेंट का सोल्यूशन बनाएंगे पानी में, जो कि क्या होगा, डायरेक्ट डाई को कपड़े पर और अच्छे से फिक्स कर देगा। ये हमारा वाइंडिंग पैकेज, डायरेक्ट डाइड डाइड फैब्रिक, ये हमारे गाइड रोलर्स, ठीक है, डायरेक्ट डाई फैब्रिक है, डाइड रोल गाइड रोल में से पास होता है या कटाइनिक डाई फिक्सिंग एजेंट का जो सॉल्यूशन है उसमें से पास करेंगे, जिससे क्या होगा, कटाइनिक फिक्सिंग एजेंट जो है वो डाई को डायरेक्ट डाई के पार्टिकल्स को कपड़े पर अच्छे से फिक्स कर देगा, जिससे क्या होगा, वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी हमारी इंप्रूव हो जाएगी। उसके बाद हम स्क्वीज़ कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा सॉल्यूशन हमारा स्क्वीज हो जाए। उसके बाद वॉशिंग कर लेंगे, वॉशिंग के बाद हम इसको ड्राइंग कर लेंगे, ड्राई करने के बाद हम इसको वाइंडिंग पैकेज पे रैप कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा ट्रीटेड फैब्रिक है, treated fabric winding package. So इस कपड़े की वाइंडिंग पैकेज, इस कपड़े की हमारी वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी इंप्रूव हो चुकी है। इस कपड़े की हम डायरेक्ट डाई के कपड़े की वॉशिंग फास्टनेस चेक करें और ये कटानी फिक्सिंग एजेंट से ट्रीट करने के बाद हम चेक करें तो वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी इसकी अच्छी मिलेगी, इसकी एक्सीलेंट मिलेगी और इसकी हमारी पुअर मिलेगी, ठीक है। तो, तो हम कटानी डाई फिक्सिंग एजेंट से ट्रीट करते हैं वॉशिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी को इम्प्रूव करने के लिए। उसके बाद है topping with basic dye, topping with basic dye यानी कि बेसिक डाई का यूज़ करके इसके साथ में। Basic dye do not have affinity for cellulosic fabric, but special method have been devised to apply them to cellulosic material as bright shade are obtained. इसमें क्या कह रहा है कि जो बेसिक डाई होती है, बेसिक डाई की एफिनिटी हमारी सेलुलोजिक फैब्रिक के साथ अच्छी नहीं होती, मतलब वो अच्छे से कपड़े में नहीं हो पाती। लेकिन जब डायरेक्ट डाई करने के बाद हम बेसिक डाई के सॉल्यूशन में से पास करते होते हैं तो डायरेक्ट डाई की जो शेड होती है उसमें चमक आ जाती है। तो चमक लेके आने के लिए हम बेसिक डाई का यूज़ करते होते हैं। With addition of basic dye tannic acid which act as a bridge between the dye and the fabric as they have affinity for both cellulosic and basic dye. इसमें क्या करते होते हैं, जब हम बेसिक डाई करते होते हैं तो बेसिक डाई के साथ में टैनिक Acid भी डालते होते हैं, और जो टैनिक Acid होता है वो मोर्डेंट की तरह वर्क करता है, और जो टैनिक Acid होता है उसकी एफिनिटी हमारी बेसिक डाई के साथ भी अच्छी है और डायरेक्ट डाई के साथ भी अच्छी है। तो टैनिक Acid क्या करेगा, बेसिक डाई को भी हमारा डायरेक्ट डाई हुए कपड़े पे फिक्स कर देगा, ठीक है। सो दोनों डाई को फिक्स कर देगा, जिससे क्या होगा, कपड़े के अंदर हमारी चमक आ जाएगी, ठीक है। Such after treatment of direct dye material with basic dye generally refer to the topping with the basic dye. इसको हम क्या बोलते होते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते होते हैं टॉपिंग विद बेसिक डाई, यानी कि बेसिक डाई का ऐड करने के बाद डायरेक्ट डाई कपड़े की शेड में चमक लेके आने के लिए हम करते होते हैं। और क्या क्या ऐड करते होते हैं, जो डायरेक्ट डाई कपड़ा है हमने वो डायरेक्ट डाई कर लिया कपड़ा, उसके बाद हम बेसिक डाई का solution basic dye plus tannic acid plus water का सॉल्यूशन से इसको ट्रीट करेंगे तो क्या होगा कि टैनिक Acid जो होता है उसकी एफिनिटी हमारी डायरेक्ट डाई के साथ भी अच्छी होती है और बेसिक डाई के साथ भी अच्छी होती है। तो टैनिक Acid मोर्डेंट की तरह वर्क करेगा, तो टैनिक Acid डायरेक्ट डाई तो कपड़े में हमारे पहले से हो रखी है, तो टैनिक Acid क्या करेगा, बेसिक डाई को डायरेक्ट डाई के कपड़े पे फिक्स कर देगा, ठीक है। बेसिक जो डाई होती है उसकी एफिनिटी सेलुलोजिक फैब्रिक के साथ अच्छी नहीं होती और डायरेक्ट डाई की एफिनिटी अच्छी होती है। जो डायरेक्ट डाई हमने कर रखी है सेलुलोजिक फैब्रिक के ऊपर, ठीक है, वो हो चुकी है, वो कर चुके हैं, लेकिन हम इसको फिर बेसिक डाई से ट्रीट कर रहे हैं, लेकिन बेसिक डाई की एफिनिटी अच्छी नहीं है उसके साथ में, सेलुलोजिक फैब्रिक के साथ में। जब बेसिक डाई के साथ में टैनिक Acid ऐड कर रहे हैं तो टैनिक Acid की जो एफिनिटी होती है वो दोनों डाई के साथ में अच्छी होती है। तो टैनिक Acid क्या करेगा, डायरेक्ट डाई हुए कपड़े पर बेसिक डाई को फिक्स कर देगा, और बेसिक डाई जब कपड़े पर फिक्स हो जाएगी तो हमारी जो डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा था उसकी शेड में चमक आ जाएगी और जो हमारी डाई थी वो और ज़्यादा इवन हो जाएगी, वो और ज़्यादा बैलेंस हो जाएगी, ठीक है, और अच्छे से मिग्रेट हो जाएगी वो उसके अंदर, ठीक है। तो चमक लेके आने के लिए, यूनिफॉर्म डाइंग के लिए हम basic dye plus tannic acid से डायरेक्ट डाई हुए कपड़े को ट्रीट करते होते हैं, ठीक है। इस प्रोसेस को हम बोलते होते हैं टॉपिंग विथ बेसिक डाई, ठीक है। तो ये हमारा वाइंडिंग पैकेज है, वाइंडिंग पैकेज, ये डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा है, ये गाइड रोलर में से पास होता हुआ कपड़ा हमारा डाई सोल्यूशन में बाथ में से पास कर रहे हैं, उसमें किस क्या क्या ऐड किया हुआ हमारा बेसिक डाई है और टैनिक Acid है प्लस वाटर का सॉल्यूशन है, ठीक है। इसमें जो बेसिक डाई लेंगे वो जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट थ्री लेंगे, ठीक है। It it is sufficient to produce brilliant shade on cotton dyed with dyed fabrics में ये जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट थ्री सफिशियंट है ब्रिलियंट शेड लेके आने के लिए, कपड़े पे ब्रिलियंट शेड लेके आने के लिए। कॉटन पे जो डायरेक्ट डाई किया हुआ है वो थोड़ी डल डल सी है, तो उसमें चमक लेके आने के लिए, ब्रिलियंट शेड लेके आने के लिए हम basic dye plus tannic acid से कपड़े डाई डाई के कपड़े को ट्रीट कर रहे हैं, जिसके लिए रेसिपी ले रहे हैं जीरो पॉइंट वन से zero point three percent basic dye, ठीक है। और उसमें एसिटिक Acid हम ले रहे हैं zero point five to two percent is added to the dye bath for obtaining uniform shades, ठीक है। इसमें हम टैनिक Acid, टैनिक Acid लेंगे, टैनिक Acid, ठीक है, टैनिक Acid देंगे जीरो पॉइंट फाइव से two percent is added to the dye bath for obtaining uniform shade. तो यूनिफॉर्म शेड के लिए हम जीरो पॉइंट फाइव से टू परसेंट हम क्या लेंगे, टैनिक Acid भी ले सकते हैं और एसिटिक Acid भी ले सकते हैं। तो क्या लेंगे, जीरो पॉइंट फाइव से टू परसेंट टैनिक Acid लेंगे, जिससे क्या होगा, यूनिफॉर्म शेड हमें कपड़े की मिलेगी। यूनिफॉर्म यानी कि इवनली मिग्रेट, यानी कि इवनली बहुत अच्छे से फिक्स हुए, कहीं पे भी यूँ नहीं है कि कोई वाइट वाइट कपड़ा दिख रहा है, ऐसा नहीं, वो अनइवन होता है, कहीं पे वाइट वाइट दिख रहा है, कहीं पर डाई अच्छे से नहीं होती, तो एक इवनली कपड़े पे डायरेक्ट डाई को वो और अच्छे से फिक्स कर देगा बेसिक डाई। और जब टैनिक Acid ट्रीट करेंगे तो जो इवन इफेक्ट हमें मिलेगा और चमक मिलेगी कपड़े में, चमक आ जाएगी, ठीक है। इस प्रोसेस को हम करते होते हैं फोर्टी फाइव से सिक्सटी मिनट के लिए, ठीक है, सिक्सटी मिनट के लिए हम करते होते हैं। उसके बाद उसकी रिंजिंग कर लेंगे, यानी वॉशिंग कर लेंगे, फिर ड्राइंग कर लेंगे, ठीक है। ये सॉल्यूशन इसे पास करने के बाद ये स्क्वीजिंग रोलर, स्क्वीजिंग रोलर, उसके बाद ये भी स्क्वीजिंग रोलर, ये ट्रीट कर लिया, फिर हमने रिंस कर लिया, वॉशिंग कर ली, यानी कि वॉशिंग स्क्वीज़ कर लिया, फिर ये होती है हमारी ड्राइंग यूनिट, ड्राई कर लिया, फिर वाइंडिंग पैकेज में हमने इसको रैप कर लिया, winding package, winding package, treat package treated fabric, treated fabric, ठीक है। सो इस कपड़े की, इसकी जब हम चेक करें, इसको चेक करें और इसको चेक करें, तो इस वाले कपड़े की हमारी जो डाई होगी वो इवन भी होगी, अच्छे से बैलेंस डाई होगी और चमक होगी शेड में। ये डल शेड में होगी और ये चमक शेड होगी। तो अल्टीमेट डायरेक्ट डाई के कपड़े में चमक लेके आने के लिए, ब्रिलियंट शेड लेने के लिए, ब्राइट शेड लाने के लिए हम टॉपिंग करते हैं बेसिक डाई के साथ में, और basic dye plus tannic acid का यूज़ करते होते हैं चमक लाने के लिए, और इस प्रोसेस को हम बोलते होते हैं टॉपिंग विद बेसिक डाई, ठीक है। For obtaining very fast dyeing, the direct dye goods are treated with two, दो से चार परसेंट, टू से two four percent tannic acid in hot bath for twenty से thirty minute followed by squeezing and treatment with tartaric emetic one two percent in cold bath for twenty से thirty minute. The tannic acid tartar treated cotton has high affinity for basic dye. For obtaining very fast dyeing, very fast dyeing यहाँ पे वेरी फास्ट का मतलब ये नहीं कि जल्दी डाई करने के लिए, यहाँ पे इसका मतलब है वेरी फास्ट डाइंग यानी कि अच्छी फास्टनेस प्रॉपर्टी हो, ठीक है, अच्छी फास्टनेस प्रॉपर्टी हो जिसकी, उसके लिए हम कर, किससे ट्रीट करते होते हैं, basic dye plus tannic acid plus water और प्लस इमेटिक, इमेट, टार्टर इमेटिक से ट्रीट करते होते हैं। तो फास्टनेस प्रॉपर्टीज जो होती है वो डाइड की, डायरेक्ट डाई के कपड़े की वो इम्प्रूव हो जाती है, ठीक है। सो इसमें क्या कह रहा है कि जो डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा है, direct dyed, direct dyed fabric, ठीक है, वाइंडिंग पैकेज, ये फैब्रिक रोल, फैब्रिक रोल बोलते हैं इसको, और ये गाइड रोलर्स, गाइड रोलर्स, ठीक है। सो इसमें क्या कह रहा है कि फास्टनेस प्रॉपर्टीज़ को इम्प्रूव करने के लिए हम क्या लेंगे, टेनिक Acid लेंगे, इसमें tannic acid, basic dye, basic dye लेंगे और टेनिक Acid लेंगे। टेनिक Acid कितना लेंगे, दो से चार परसेंट, ठीक है। Basic dye plus tannic acid plus water के सॉल्यूशन में से, ठीक है, पास करेंगे हम कपड़े को, ठीक है। हॉट बाथ, इसका पर्टिकुलर टेम्परेचर नहीं दिया कितना, लेकिन हॉट बाथ यानी कि आप इसको 80 डिग्री सेल्सियस आप कंसिडर कर सकते हो। हॉट बाथ का मतलब 80 डिग्री सेल्सियस। तो इसमें क्या कह रहा है कि दो से चार percent tannic acid in hot bath for twenty से थर्टी मिनट फॉलोड बाय स्क्वीजिंग, ठीक है। उसमें क्या कह रहा है कि जब हम कपड़े को basic dye plus tannic acid plus water के सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में से जब कपड़े को पास करेंगे, जिसका टेम्परेचर होगा 80 डिग्री सेल्सियस, यानी कि हॉट बाथ में से जब हम कपड़े को पास करेंगे, सो क्या होगा कि कपड़े की जो हमारी फास्टनेस प्रॉपर्टी होती है, कौन कौन सी, लाइट और वाश फास्टनेस और रबिंग फास्टनेस भी हमारी ठीक हो जाती है, ठीक है, इंप्रूव हो जाती है। सो जब ट्वेंटी से थर्टी मिनट के लिए जब इसमें से पास करेंगे, इस सॉल्यूशन ट्रीट करेंगे, तो क्या होगा, washing fastness, light fastness, rubbing fastness property हमारी इंप्रूव हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद इसमें स्क्वीज़ कर लेंगे, अच्छे से स्क्वीज़ करेंगे, ठीक है, स्क्वीज़, स्क्वीजिंग रोलर, ठीक है, अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। स्क्वीज़ करने के बाद हम क्या करेंगे, टार्टर इमिटिक केमिकल होता है, टार्टा इमिटिक केमिकल होता है, उसको हम एक से दो परसेंट लेंगे। एक से दो परसेंट क्या लेंगे, tartar emetic chemical plus water, ठीक है। वाटर में टार्टर इमिटिक का सॉल्यूशन बनाएंगे, एक से दो परसेंट लेंगे और उस कपड़े को, इस कपड़े को हम टार्टर इमिटिक के सॉल्यूशन में से पास करेंगे। इसको हमने गर्म नहीं करना है, ये कोल्ड बाथ है, ठंडा रखना है, इस पर टेम्परेचर नहीं देना है। इस कोल्ड बाथ में से टार्टर इमिटिक का कोल्ड बाथ में से हम कपड़े को पास करेंगे। इसके लिए भी टाइम होगा हमारा बीस से तीस मिनट, ठीक है। बीस से तीस मिनट के लिए टार्टर इमिटिक के सॉल्यूशन में से जब हम पास करेंगे तो क्या होगा, हमारा कपड़े की लाइट और वाश फास्टनेस और रबिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी इंप्रूव हो जाएगी। उसके बाद हम इसकी क्या कर लेंगे, वॉशिंग कर लेंगे। वॉशिंग के बाद हम इसकी फिर से स्क्वीजिंग कर लेंगे, स्क्वीजिंग, फिर ड्राइंग और फिर वाइंडिंग पैकेज पे इसको रैप कर लेंगे। Winding package treated fabric, treated fabric, ठीक है। सो इसमें क्या कर रहे हैं कि तीनों प्रॉपर्टी एक साथ ही, अल्टीमेट आपको ये कह सकते हैं तीनों प्रॉपर्टी एक साथ ही हमारी इंप्रूव हो जाए, लाइट भी, वॉश भी और रबिंग भी। तो उसके लिए क्या करते होते हैं हम, जो डायरेक्ट डाई का वो कपड़ा है उसको पहले हम basic dye plus tannic acid plus water के सॉल्यूशन में से पास करते होते हैं, जिसमें हम टैनिक Acid की कंसनट्रेशन लेते हैं दो से चार परसेंट और बीस से तीस मिनट के लिए इस सॉल्यूशन में से हम पास करते होते हैं। और इस सॉल्यूशन बाथ का जो टेम्परेचर होता है वो हॉट टेम्परेचर होता है, यानी कि एटी डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। उसके बाद इसकी स्क्वीजिंग कर लेंगे। स्क्वीजिंग के बाद करने के बाद हम एक कोल्ड सॉल्यूशन बनाएंगे, किसका, टार्टर इमिटिक का, tartar emetic plus water, water में टार्टर इमिटिक का सॉल्यूशन बनाएंगे जिसमें टार्टर इमिटिक लेंगे एक से दो परसेंट और बीस से तीस मिनट के लिए इस कपड़े को जो कि सॉल्यूशन में पास होके आया हुआ है, इस सॉल्यूशन, इस बेसिक डाई के सॉल्यूशन ट्रीट किए हुए कपड़े को हम इस सॉल्यूशन में से पास करेंगे। तो ये, ये टार्टर इमिटिक क्या करेगा, हमारे कपड़े डाई, डायरेक्ट डाई के जो पार्टिकल्स है उसको बहुत अच्छे से कपड़े पे फिक्स कर देगा, जिससे क्या होगा, ना तो वॉशिंग के दौरान कलर निकलेगा, ना लाइट के दौरान निकलेगा, ना रबिंग के दौरान निकलेगा। यानी कि डायरेक्ट डाई को ये ऑपरेशन हमारा बहुत अच्छे से फिक्स कर देगा और फास्टनेस प्रॉपर्टीज़ को इंप्रूव करने कर देगा, ठीक है। उसके बाद हम इसकी वॉशिंग कर लेंगे ताकि हमारा जो एक्स्ट्रा सॉल्यूशन लगे वो हमारा निकल जाए, ठीक है। वॉश हो जाए, स्क्वीजिंग कर लेंगे, फिर ड्राई कर लेंगे, फिर वाइंडिंग पैकेज पे इसको रैप कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद डायो डाय diazotization for improve rubbing fastness, diazotization for improve rubbing fastness, rubbing fastness improve करने के लिए बाकी जो लगभग थी अभी हमारी लाइट फास्टनेस के लिए थी और वॉशिंग फास्टनेस के लिए थी, और ये वाली तो हमारी तीनों के लिए थी, ठीक है। फास्ट डाइंग के लिए जब हम basic dye tannic acid plus tartar emetic से ट्रीट करें तो इसमें तीनों प्रॉपर्टी इंप्रूव हो जाती है। एक पर्टिकुलर रबिंग फास्टनेस को इंप्रूव करने के लिए हम क्या होता है, N A two N O two, ठीक है, वह एक से तीन परसेंट लेंगे, एच सी एल लेंगे पाँच से दस परसेंट, टेम्परेचर कोल्ड, टाइम तीस मिनट। सो हम N A two plus H C L plus water का सॉल्यूशन बनाएंगे और डायरेक्ट डाई के कपड़े को पास करेंगे, ठीक है। फिर वॉश कर लेंगे, फिर वॉशिंग विद सोप, फिर सोप से वॉशिंग करेंगे, फिर नॉर्मल वॉशिंग करेंगे, फिर ड्राइंग करेंगे और फिर वाइंडिंग पैकेज भी इसको रैप कर लेंगे। इससे क्या होगा, N A two N O, N A N O two क्या करेगा कि हमारा रबिंग फास्टनेस को इम्प्रूव कर देगा, ठीक है। ये हमारा क्या है, डायरेक्ट डाइड फैब्रिक है, डायरेक्ट डाइड फैब्रिक, ठीक है। ये वाइंडिंग पैकेज, वाइंडिंग पैकेज, ठीक है, ये इसको बोलते होते हैं फैब्रिक रोल। ये गाइड रोलर में से पास होता हुआ कपड़े को हम N A two, N A two का solution plus H C L plus water का सॉल्यूशन से जब हम ट्रीट करेंगे तो क्या करेगा, एन ए टू और एच सी एल हमारे डाई पार्टिकल डायरेक्ट डाई को कपड़े पे अच्छे से फिक्स कर देगा, जिससे क्या होगा, रबिंग के दौरान हमारा कलर नहीं निकलेगा, नहीं क्रैक होगा, ठीक है। ट्रीट कर लिया, उसके बाद ये स्क्वीजिंग रोलर है, एक्स्ट्रा सॉल्यूशन स्क्वीज कर लेंगे, फिर हम वॉशिंग कर लेंगे, ठीक है। वॉश कर लिया, नॉर्मल वॉशिंग है ये, ठीक है। वॉशिंग करने के बाद फिर हम इसको साबुन से वॉश करेंगे, वॉशिंग विद सोप, ठीक है। वॉशिंग विद सोप ना करें तो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा, वॉशिंग विद सोप से करेंगे तो थोड़ा और अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो और अच्छी इंप्रूव हो जाती है, मतलब हमारी रबिंग फास्टनेस इंप्रूव क्या हो जाती है कि अगर जो ये हमारा एक्स्ट्रा लगा रहे सरफेस पे, N A two H C L अगर हमारा सरफेस पे लगा रहेगा, सो ये जो इस एच सी एल क्या करेगा, अगर ये कपड़े पे हमारा थोड़ा रह गया बाहर की सरफेस पे, जब हम इस कपड़े को पहनेंगे तो हमारा एलर्जी टाइप से हो जाएगी, ठीक है, बॉडी में दाने दाने से हो जाएंगे। तो सोप से वॉशिंग करना ज़रूरी होता है इसमें। रबिंग फास्टनेस तो इंप्रूव हो जाती है, लेकिन लास्ट में सोप से इसकी वॉशिंग करते होते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डायरेक्ट डाई को कपड़े, डायरेक्ट डाई हुए कपड़े को हम N A two plus H C L plus water के सोल्यूशन से ट्रीट करेंगे, फिर उसकी नॉर्मल वॉशिंग करेंगे, यानी सिंपल वाटर से वॉश कर लिया, फिर उसको साबुन से वॉश करेंगे। साबुन से वॉश करने से क्या होगा कि जो हमारा कुछ परसेंट हमारा H C L hydrochloric acid जो सरफेस पर रह गया तो वो हमारा रिमूव हो जाएगा, वो निकल जाएगा। अगर वो रिमूव नहीं होगा तो वो फिर हमारी बॉडी में एलर्जी, एलर्जी कर देगा, ठीक है। ये हमारे फिर उसके बाद नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेंगे, ठीक है। फाइनली तो इस वॉश करने के बाद ड्राई कर लेंगे, ड्राई करने के बाद वाइंडिंग पैकेज पर रैप कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें तीन पर, तीन वॉशिंग हो रही है हमारी, ठीक है। ट्रीट करने के बाद वॉशिंग, फिर सोप से वॉशिंग, फिर नॉर्मल वॉशिंग, फिर नॉर्मल वॉशिंग, फिर सोप से वॉशिंग, फिर नॉर्मल वॉशिंग, फिर ड्राइंग और फिर वाइंडिंग पैकेज पर रैप कर लेंगे। तो ये हमारा ट्रीटेड फैब्रिक, ट्रीटेड फैब्रिक, ये ड्राइंग यूनिट, ये स्क्वीजिंग रोलर, ये भी स्क्वीजिंग रोलर, ये भी स्क्वीजिंग रोलर, ठीक है। सो इसमें क्या कर रहा था, N A two plus H C L का जो सॉल्यूशन है पानी में, वो डाई को हमारे कपड़े पर अच्छे से फिक्स कर रहा था और रबिंग फास्टनेस प्रॉपर्टी को इम्प्रूव कर रहा था। तो रबिंग फास्टनेस इंप्रूव करने के लिए N A two C O three plus H C L से ट्रीट करते होते हैं। उसके बाद है हमारा stripping of direct dye, stripping of direct dye, stripping, stripping, stripping यानी स्ट्रिपिंग स्ट्राइप से बनाया हुआ है, स्ट्रिपिंग स्ट्राइप से, स्ट्राइप का मतलब होता है पट्टी। जब डायरेक्ट डाई, जब पट्टी किस लिए यूज़ करते होते हैं, जब हमारा मान लो कोई हमारी चोट लगी है तो पट्टी बांधते होते हैं, तो किस लिए बांधते होते हैं, ताकि हमारा घाव ठीक हो जाए। तो स्ट्रिपिंग ऑफ डायरेक्ट डाई, इसमें स्ट्रिपिंग ऑफ डायरेक्ट डाई का मतलब है अगर डायरेक्ट डाई हमारी ख़राब हो गई है, अनइवन हो गई है, पैचेज हो गए हैं, तो उन पैचेज को रिमूव करने के लिए हम स्ट्रिपिंग ऑफ डाई करते होते हैं। तो कैसे करते होते हैं वो देखिए।
In case of uneven dyeing, patchy dyeing and when the shade is unacceptably deeper than desired, then the dye may be required to be stripped. इसमें क्या कह रहा है, अगर हमारी कपड़े पर अनइवन डाइंग हो जाती है, पैचेस डाई हो जाती है और ऐसी डार्क शेड आ जाती है जो कि हमें चाहिए ही नहीं थी, जैसी डाई हमें चाहिए थी उससे ज़्यादा डार्क आ गई है, सो वो एक तरीके से डिफेक्ट हो गया, तो उसको बैलेंस करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए हम स्ट्रिपिंग करते होते हैं डायरेक्ट डाई की। ठीक है, डायरेक्ट डाई कपड़े की स्ट्रिपिंग करते हो। तो डायरेक्ट डाई की स्ट्रिपिंग करने के लिए क्या करते होते हैं, almost all direct dye can be stripped with hot dilute solution of caustic soda and sodium hydrosulphite. इसमें क्या कह रहा है कि लगभग ये जो हमारी डायरेक्ट डाई होती है, लगभग सभी डाई को करने के बाद स्ट्रिपिंग हम जरूर करते होते हैं, लेकिन कईयों में ज़रूरत भी नहीं होती, ना भी करें तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन स्पेशली अगर अनइवन, पैची और मतलब डार्कर ज़्यादा शेड आ जाए जो कि हमें चाहिए नहीं थी, उनको ठीक करने के लिए हम स्ट्रिपिंग ज़रूर करते ही करते होते हैं। ठीक है, सब में ज़रूरत नहीं होती लेकिन कर लेते हैं सभी पे, लेकिन ना भी करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अनइवन और पैची और जो शेड हमें नीचे उस पर ना करें तो वो एक तरीके से कपड़ा हमारा रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो स्ट्रिपिंग करने के लिए हम कौन से दो केमिकल यूज़ करते होते हैं, dilute sodium, dilute solution caustic soda. Caustic soda का जो हमारा डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है उससे ट्रीट करेंगे और सोडियम हाइड्रोसल्फाइड से ट्रीट करके हम डायरेक्ट डाई के जो अनइवन इफेक्ट होता है, पैची इफेक्ट होता है और डार्कर शेड जो होती है उसको हम ठीक कर सकते होते हैं। ठीक है, स्ट्रिप्ड विद हॉट, हॉट लेना है, dilute sodium of caustic soda ये भी हॉट लेना है और सोडियम हाइड्रोसल्फाइड ये भी हॉट लेना है। तो dilute sodium of caustic soda इससे ट्रीट करेंगे और सोडियम हाइड्रोसल्फाइड से ट्रीट करेंगे तो जो हमारा अनइवन इफेक्ट था, पैची इफेक्ट था, डार्कर शेड थी, वो हमारी ठीक हो जाएगी, वो हमारी बैलेंस हो जाएगी। However, it may not be possible to strip all dye to a complete white, but the treatment may be good enough for the correction of faulty dyeing. इसमें क्या कर रहा है कि इससे ये हमारा पॉसिबल नहीं है कि कपड़ा बिल्कुल ही हमारा वाइट हो जाए। मान लो कोई डायरेक्ट डाई किया हुआ कपड़ा है, तो अगर हम ये सोचें कि स्ट्रिपिंग करने से कपड़ा हमारा पूरा वाइट निकल आएगा तो ऐसा तो संभव नहीं है, ऐसा नहीं होगा। लेकिन जो हमारा फॉल्टी डाइंग है वो अगर हमारी है अनइवन से डाइंग इफेक्ट है, केवल वही हमारा करेक्ट करने के लिए हम इसको यूज़ कर सकते होते हैं। ठीक है, तो इस प्रोसेस को स्ट्रिपिंग ऑफ डायरेक्ट डाई बोलते हैं। तो स्ट्रिपिंग ऑफ डायरेक्ट डाई में क्या होता है कि जो फॉल्टी डाइंग हो जाती है डायरेक्ट डाई से हमारी अनइवन हो जाती है, उसको ठीक करने के लिए हम स्ट्रिपिंग करते होते हैं डाइट किए हुए कपड़े की। और ये डायरेक्ट डाई के वाले प्रॉब्लम, डायरेक्ट डाई से जब कपड़ा करते होते हैं तो इसी में हमारी ये प्रॉब्लम आती है, बाकियों में इतनी हमारी नहीं आती। ठीक है, properties of direct dye, properties क्या डायरेक्ट डाई की, वाटर सोल्यूबल डाई होती है, एनायनिक नेचर होती है, नेगेटिव चार्ज डाई होती है, मॉडरेट रबिंग फास्टनेस होती है, इसकी रबिंग फास्टनेस जो होती है वो मॉडरेट होती है, मॉडरेट यानी कि बीच वाली, ठीक है, ना ज़्यादा अच्छी ना ज़्यादा बेकार। Light fastness, light fastness, wash fastness properties poor, जो कि पुअर होती है, जिसको हम बाद में आफ्टर ट्रीटमेंट से एक्सीलेंट बनाते होते हैं, अच्छी बनाते होते हैं, but improve by after treatment, after treatment के बाद हम इसको इंप्रूव करते होते हैं। Comparatively cheap in price, price में सस्ती आती है, ज़्यादा कॉस्टली नहीं आती है। हमारी the use of direct dye is very limited, direct dye का ज़्यादा यूज़ हमारा नहीं होता, बहुत ही लिमिटेड यूज़ हम करते होते हैं। जो लोकल कपड़े हमारे आते होते हैं उस पर हमारा मोस्टली डायरेक्ट डाई ही होता है। सेलुलोजिक जो हमारे लोकल जो सस्ते कपड़े आते हैं ना, हमारे एक टी शर्ट हमारी सौ की मिल रही है, एक हमारी पाँच सौ की मिल रही है, तो पाँच सौ वाली है उस पर हमारी रिएक्टिव डाई होगी या कोई दूसरी और कॉस्टली डाई होगी, और जो हमारी सस्ती है वो देखने में तो सेम सेम लग रहे हैं, लेकिन वो डाई का फ़र्क होता है, जिस पर डायरेक्ट डाई होगी वो वो शर्ट हमारी सस्ती होगी। तो जो हमारा अल्टीमेट ये है कि एक तरीके से इतनी ज़्यादा यूज़ नहीं होती डायरेक्ट डाई, हमारे लिमिटेड यूज़ होता है इसका, ठीक है। Note German ban the use of direct dye, German ने जर्मनी में इस डाई के ऊपर बैन लगा हुआ है, हमारे इंडिया में ये यूज़ होती है लेकिन जर्मनी में इस पर बैन लगा हुआ है। एंड यूज़ एप्लीकेशन दुपट्टा पे करने के लिए करते होते हैं हम, सलवार पे करते होते हैं, सूट पे करते होते हैं, साड़ी पे करते होते हैं, लगभग सभी अपैरल पे हम डोमेस्टिक आर्टिकल पे डायरेक्ट डाई का यूज़ हम कर सकते होते हैं। तो आप domestic articles, home furnishing, footwear, ये सारा सब कुछ आप एंड यूज एप्लीकेशन में आप लिख सकते हो। उसके बाद कंक्लूजन लिखोगे आप, learn about direct dye and in concept, आपने डायरेक्ट डाई के बारे में सीखा और इसके कंसेप्ट के बारे में जाना। कंक्लूजन लिखने की आप ये भी लिख, यहाँ से स्टार्ट कर सकते हो, knowledge gain about direct dye and in concept, या फिर learn about direct dye and in concept. इतना समय नहीं होता, सो इतना आप जब लिखते हो कि direct dye and in concept, तो सारा सब कुछ उससे रिलेटेड जो होता है वो कवर अप हो जाता है, ठीक है। तो एक लाइन में ही आप कंक्लूजन को समापन कर देना, ठीक है। सो होप कि आपको समझ में आया, आज बड़ा टॉपिक हो गया, ठीक है। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो मुझसे क्लासरूम में पूछ लीजिएगा, ठीक है। वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है। एक बार समझना है, दो बार देखिएगा, उसके बाद भी समझना है तो आप मुझसे क्लासरूम में पूछिएगा। वैसे भी मैंने पूरा ईजी लैंग्वेज में हिंदी में बोला है, ठीक है। होप कि आपको समझ में आ जाएगा, ना आए तो मुझसे क्लासरूम में पूछिएगा। Okay, thank you, thank you so much, God bless you all. ये नोट्स मैं ग्रुप में भेज देती हूँ। ओके बेटा।